हालो और इवन वांस अगेन वेलकम बैक टो नपीसी एंड बचल आस लेक्चर में हमने वैसिक इंट्रोड़क्शन ऑफ एक्टर्स के बारे में स्टेडी किया और इस लेक्चर में हम अनली टूपिक्स डिसकस करेंगे पैरल शिप्टिंग ऑफ एंगल बिट्विन टू यह जो आपका लेक्चर है आजका लेक्चर नमबर सेकंड यह आपका लेक्चर थर्ड से कनेक्ट करता है इसलिए हम इन टू पॉइंट्स को पहले कवर करेंगे पहले सिखेंगे और आप लेक्चर थ्री पर जाएंगे ठीक है तो पैरल शिप्टिंग ऑफ एक्टर्स क्या ह होगा सो सिंपल ही अगर आपके पास कोई एक वैक्टर है ठीक है यह आपका वैक्टर है इसका कुछ मैगनिट्यूड है और एक पर्टिकुलर डिरेक्शन है अब इससे आप उठाकर इस तरह से किसी अधर पॉइंट पर रख सकते हैं आपको चेंज क्या नहीं करना है आपक वैक्टर की शिफ्टिंग करते हैं ठीक है वैक्टर केन भी शिफ्टेड पैरलल इंट शिफ्ट बी ऑन बोडि ठीक है मतलब जो आप प्रेक्टर ले रहे हैं वही वैक्टर का शिफ्टिंग हो को सकता है other body का other vector का shifting नहीं अलाओ हूए ठीक है one body तो एक है मेंस आपने vector A को आप इस तरह से shift कर सकते हैं conversation आपको change करना हे ना तो मैगनीचूड्ड Are not sauce إلى direction folks इलिए मैंगनुचूड्सेम रहेंगे तभी ये पैरल shifting अलाओ है अगर आपके इस तरह से vectors दे दे तें ठीक है वेक्टर आपको दे दिया है एक ये और एक ये ठीक है वेक्टर ए एंड़ लेक्टर बी अब इससे आप इस तरह से Shift करके ये आपका vector a है और vector a के tell को आप b के tell से एड़ भी कर सकते हैं ठीक है मिलस् ये वाला जो vector है, हमने उठाकर a के टेल पर रख लिया, ठीक है, parallel shifting कर दी, ओके, अब इस तरह से भी हम कर सकते है, आपका जो vector है, वो ये vector है, तो vector b, vector a के tell को आप b के tell से भी add कर सकते है, कब जब आप पैरल शिफ्ट कर रहें मिंस इससे सेम मैगनिट्यूड और सेम डिरेक्शन में इससे नीचे भी ले जा सकते हैं मिंस वेक्टर ए आपका एजिट इस रहाएगा यह जो वेक्टर बी है इससे आप क्या कर दें फारवर्ड डिरेक्शन में थोड़ा से बढ़ा दें तो यह आपका क्या हो जाएगा पैरल शिफ्टिंग यह वेक्टर भी है बट नेगेटिव एक्सेस में है उससे कोई फरक नहीं पड़ता है आपका पैरल शिफ्टिंग हो रहा है यह इंपोर्टेंट है तो इस तरह से आगे हम चीखने वाले हैं तो उसके लिए बैसिक्स जरूरी है और बैसिक्स में पैरल शिफ्टिंग और वेक्टर यह आपको आना चाहिए नेक्स्ट है एंगल बिट्विन टू वेक्टर अब टू वेक्टर में आप एंगल कैसे डिफाइन करें ठीक है मिंस आपका जो तरह से आपको एक वेक्टर दिया हुआ है तू वेक्टर दिये हुआ है तू वेक्टर के बीच ही आप एंगल फाइंड करेंगे ना तो इस तरह से आपको वेक्टर दिये हुआ है वेक्टर ए है और वेक्टर बी है अब एंगल जानने के लिए तू वेक्टर के एंगल जान करें या तो टेल को टेल से कनेक्ट करो या हैड को हैड से कनेक्ट करो उसके बाद般 ही अप comenz करें ओके व्याझ पर हमने यह आपका वेक्टर एज ये वेक्टर एकर इकटल है और यह एक मैज्च भी है एक एस कनेक्ट कर दिया सरी ठोल गज़से मुगहारे ले दे रहा है, यहां 90 डिग्र इंग्री में रहता है , ठीक है , हैं तो यहां एंग्ल से आप कौन सा एंग्ल लेए यह वाला जो एंग्ल है या एंग्ल आपके है बाट आ ये एंग्ल भी तो हें। और यह कितना होगा, ठीक है, 360 में से 90 माइनस करो, तो कितना होगा, 270 डिग्री, यह वाला जो एंगल है, that is 270 डिग्री, तो आप कौन सा एंगल लेंगे, 90 डिग्री या 270 डिग्री, तो इसके लिए भी एक कंडिशन है, जो कि आपको याद रखनी है, क्या है, कि ठीटा आपका जो है, वो 0 डिग्री से छोटा नहीं होना चाहिए, ठीक है, not less than 0 डिग्री, and not greater than 180 डिग्री, ठीक है, so 180 से कम वाला जो एंगल है, वो कौन सा है, 90 डिग्री, तो यहाँ आपको 90 डिग्री कंसीडर करना है, 270 को आपको नहीं लेना है, ठीक है, यह क्योंकि यह greater than 180 है, इसी रेंज में आपको एंगल लेना है, ठीक है, ओके, आपको इस तरह से कोई वेक्टर दिया है, वेक्टर A and वेक्टर B, अच्छा, अब इसमें आप एंगल डिफैंड कर सकते हैं, नहीं, क्योंकि यह तो आपको टेल से टेल कनेक्ट करना होगा, यह हैड से हैड, यहाँ अब इसकी पैरल शिफ्टिंग करके, इसके जो रीप्रेजेंटेशन है, पहले वो ठीक करते हैं, और उसके बाद में फिर एंगल फाइंड करते हैं, ठीक है, तो कैसे करें रीप्रेजेंटेशन, तो इससे एंगल A ले लिया, आपने, वेक्टर A ले लिया, और वेक्टर B क वेक्टर B का आपने पैरल शिफ्टिंग कर दी, पैरल शिफ्टिंग में इस वेक्टर को आपने इस तरह से नीचे बढ़ा दिया, ठीक है, फोरवर्ड डिरेक्शन में इंक्रीस कर दिया, ओके, यह आपका B वेक्टर, अब देखिए, B वेक्टर की टेल, A वेक्टर के टेल यहां पर आपको एंगल लेना है 90 डिग्री, ओके, यह आपका कंसिडर होगा, क्या 90 डिग्री, ओके, अब एक और एक्जामपल लेते हैं, यह आपका एक्जामपल फरस्ट, सेकेंड, अच्छा, एक और एक्जामपल ले लिया आपने, इस सारह से यह आपका वेक्टर B है औ और यह आपका वेक्टर A है, ठीक है और इन दोनों के बीच में 120 डिग्री है, यहां भी फॉलो नहीं होगा, क्योंकि, हैड और यह दोनों एड हैं, ठीक है, यह दोनों कनेक्ट हैं, बट आपको तो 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 यह हैड तो हैड कनेक्ट करना है, तो हम क्या करें, इसकी पैर पैरल शिप्ट कर दिया, किसे A को, ठीक है, अब यह एंगल क्या होगा, बता सकते हैं, 60 डिग्री होगा, अच्छा, इसमें कन्फ्यूज हैं, तो आप एक और तरीके से इस क्वेशन को कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, कि यह जो B वेक्टर है, इससे आप आगे कर लीजिए, ठ इसकी, अच्छा, यहां पर यह एंगल कितना होगा, तो टोटल यह वाला पूरा एंगल 180 होता है, तो यह आपका 60 होजाएगा, ठीक है, यह 60, यह 60, यह 60, सेम ही है, ठीक है, आपको पैरल शिप्टिंग किस तरह से कर दी, यह आपका जो आंसर आएगा, एंगल बिट्वेश सेम ही रहेगा, ओके, अच्छा, नेक्स्ट लेते हैं, हम इस तरह से हमारा वेक्टर कनेक्ट है, यह आपका वेक्टर ए है, एंड इस वेक्टर बी, और इनके बीच का जो एंगल है, ते इस 150 डिग्री, ओके, अब पैरल शिप्टिंग करो, तो पैरल शिप्टिंग कैसे कर स सकते हैं, इस तरह से कर दो, यह आपका वेक्टर ए, एंड इस वेक्टर बी, अब ए को आप फॉर्वर डिरेक्शन में इंक्रीज कर दो, यह आपका ए वेक्टर, इसका टेल, बीके टेल से एड हो गया, यह आपका 150 डिग्री दिया हुआ था, तो यह कितना होगा, दोनों व जो एंगल लेना है, वो टेल टू टेल के बीच में, या हैड टू हैड के बीच में ही लेना है, ठीके, आपको यहाँ जैसे यह वाले जो कंडिशन है, हैड एंड टेल, इनके बीच का यह 150 डिग्री एंगल यह नहीं लेना है, ठीटा की वैल्यू यह नहीं लेना है, लेनी क से ग्रेटर नहीं होना चाहिए ठीक है 190 या 200 270 यह एंगल कंसीडर नहीं होंगे ठीक अंचीडर क्या होगा 180 से अब हम नेक्स्ट वीडियो में इन तोनों टॉपिक्स पर बैस्ट हमारी ग्राफिकल मेथड्स करेंगे ठीक एडिशन हम वेक्टर को एडिशन कैसे कर सकते हैं विद रहल पॉफ ग्राफिकल मेथड्स ओके सो कीप वाचिंग कीप लाइनिंग थैंक यू सो मच